इस लेक्चर में हम लोग देखेंगे भारत पर मुस्लिम आक्रमण। ये मध्यकालीन का चैप्टर का शॉर्ट नोट्स है, क्योंकि इससे देखिए क्या ना ज़्यादा क्वेश्चन पूछा नहीं जाता है medieval का, बट फिर भी आपको नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि सर्विस वालों का ना, कमीशन वालों का कब मूड चेंज हो जाता है क्वेश्चन में, कहीं से भी क्वेश्चन दे देता है, ठीक है। इसलिए थोड़ा बहुत नॉलेज होने से ना आप सॉल्व कर सकते हैं। चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या है। भारत पर मुस्लिम आक्रमण। क्वेश्चन नहीं, ये नोट्स हम लोग करेंगे अभी। नोट्स में क्या है, मक्का सऊदी अरब में स्थित है। मक्का कहाँ पे है ये तो आप लोग को पता ही होगा, सऊदी अरब में जहाँ पे लोग हज वगैरह करने जाते हैं ना। यहीं पर 570 ईस्वी में इस्लाम धर्म के प्रवर्तक हजरत मुहम्मद का जन्म हुआ था। इस्लाम के जो प्रवर्तक हैं उनका नाम है हजरत मुहम्मद। और कहाँ पे जन्म हुआ था? मक्का। मक्का कहाँ पे है? सऊदी अरबिया में। कब हुआ था? 570 ईसा पूर्व में। इसी कारण यह स्थान मुस्लिम अनुयायियों का पवित्र तीर्थ स्थल है। इनकी मृत्यु 632 ईस्वी में हुई थी। ऋग्वेद में उल्लेखित भरत कबीले के नाम पर इस देश का नाम भारत पड़ा। भरत कबीला के नाम पे अपने देश का नाम भारत पड़ा हुआ है। परंपरानुसार दुष्यंत के पुत्र भरत के नाम पर हमारे देश का नाम भरत पड़ा। देखिए कहीं पे मान्यता है कि कि दुष्यंत के पुत्र जो भरत थे उनके नाम पे भरत है, लेकिन ऋग्वेद में दिया हुआ है कि भरत एक कबीला था जिसमें दस राजन का युद्ध हुआ था परुष्णी नदी पे, है ना। कुछ विद्वानों के अनुसार ऋषभ देव के ज्येष्ठ पुत्र भरत के नाम पर इस देश का नाम भारत पड़ा था। ईरानियों ने इस देश को हिंदुस्तान कहकर संबोधित किया। हिंदुस्तान किसने कहा? ईरानियों ने। तथा यूनानियों ने इसे इंडिया कहा है। हिंदी भारत की जनता के संदर्भ में हिंदू शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग अरबों द्वारा किया गया था। हिंदू शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया है? अरबों द्वारा किया गया था। भारत पर पहला सफल मुस्लिम आक्रमण 712 ईस्वी में अरब आक्रमणकारी मुहम्मद बिन कासिम, मुहम्मद बिन कासिम, एक सेकेंड, मुहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में हुआ था। मुहम्मद बिन कासिम से पूर्व उबैदुल्लाह के नेतृत्व में एक अभियान दल भेजा गया, परंतु वह पराजित हुआ और मारा गया। इराक के हाकिम अल हज्जाज ने मुहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में अरबों को सिंध पर आक्रमण करने के लिए भेजा। भारी संघर्ष के बाद अरबों ने 712 ईस्वी में सिंध पर विजय प्राप्त कर ली। उस समय सिंध पर दाहिर का शासन था। सिंध पे किसका शासन था? दाहिर, लेकिन दाहिर हार गया। फारसी ग्रंथ चचनामा से अरबों द्वारा सिंध विजय की जानकारी मिलती है। चचनामा से हम लोग को पता चलता है कि अरब लोग जो है सिंध पे विजय प्राप्त कर लिया था। और उस समय में जब अरब का आक्रमण हुआ था तो दाहिर था सिंध का राजा। गजनी वंश का संस्थापक अलप्तगीन था। अलप्तगीन गजनी वंश का संस्थापक कौन है? अलप्तगीन। गजनी वंश का अन्य नाम यामिनी वंश भी है। अलप्तगीन ने गजनी को अपनी राजधानी बनाया। अलप्तगीन कहाँ राजधानी बनाया था? गजनी को। नौ सौ अंठानवे ईस्वी में महमूद गजनी का गजनी का शासक बना। नाइन नाइन्टी एट ईसा पूर्व ईस्वी में, सॉरी ईस्वी में महमूद गजनी का शासक बना। Sir Henry sir Henry Henry Elliot के अनुसार महमूद ने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किए। भीमदेव प्रथम, जो 1012 से दस सौ तिरसठ के शासनकाल में महमूद गजनवी ने 1225-26 ईसा पूर्व में सोमनाथ के मंदिर को लूटा। पच्चीस छब्बीस में लूट लिया है ना सोमनाथ के मंदिर को। कितने बार आया था ये? सत्रह बार आक्रमण किया। महमूद गजनवी का चंदेलों पर प्रथम आक्रमण, महमूद गजनवी चंदेलों पर आक्रमण किया था दस सौ उन्नीस से बीस ईस्वी में। उस समय चंदेल वंश का शासक विद्याधर था। उस समय कौन था यहाँ चंदेल का शासक? विद्याधर। महमूद गजनवी का चंदेलों पर प्रथम आक्रमण दस सौ उन्नीस से बीस में हुआ। उस समय चंदेल का विद्याधर राजा था, शासक था, जो अपने वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक था। यह अकेला ऐसा हिंदू शासक था जिसने मुसलमानों को सफलतापूर्वक प्रतिरोध किया। नौ सौ निन्यानवे से दस सौ सत्ताईस ईस्वी के बीच महमूद गजनी या गजनवी ने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किए, परंतु इन आक्रमणों का उद्देश्य भारत में अस्थायी मुस्लिम शासक की स्थापना करना नहीं था, बल्कि मात्र लूटपाट करना था। बगदाद के खलीफा अल कादिर बिल्लाह ने महमूद गजनवी को यमीन उद दौला तथा आमीन उल मिल्ला की उपाधि प्रदान की। महमूद गजनवी शिक्षित एवं सुसभ्य था। वह विद्वानों एवं कलाकारों का सम्मान करता था। उसने अपने समय के महान विद्वानों विद्वानों को गजनी में एकत्रित किया था। उसका दरबारी इतिहासकार उत्तबी, इसका दरबारी इतिहासकार कौन है? उत्तबी है। गजनवी का इतिहासकार कौन है? उत्तबी। उसने किताब उल यामिनी, मतलब वो यामिनी इसके जगह का नाम था ना, तारीख यामिनी नामक ग्रंथ की रचना की।
इसके अतिरिक्त उसके दरबार में दर्शन, ज्योति और संस्कृति का उच्च कोटि का विद्वान अल बरूनी, तारीख सुबुक्तगीन का लेखक बैहाकी, जिसे इतिहासकार लेनपुल ने पूर्व पेप्स की उपाधि दी है। लेनपुल ने क्या दिया है इसका? पेप्स। फारस का कवि उजारी, खुरासानी विद्वान तुसी एवं उंसूरी विद्वान उसजदी और फारूखी प्रमुख व्यक्ति थे। बहुत सारे इनके यहाँ विद्वान वगैरह थे। चलिए देखते हैं। शाहनामा का लेखक फिरदौसी है। शाहनामा का लेखक कौन है? शाहनामा फिरदौसी। यह महमूद गजनवी के दरबार का प्र, प्रसिद्ध विद्वान कवि था। इसे पूर्व के होमर की उपाधि दी गई थी। फरिश्ता या फिरिश्ता 1560 से 1620 में तारीख फरिश्ता या गुलशन ए इब्राहिमी नामक किताब लिखी। इसका पूरा नाम मुहम्मद कासिम हिंदू शाह अस्त अस्तराबादी फरिश्ता था। इसकी किताब तारीख फरिश्ता बीजापुर के शासक इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय को समर्पित है। बीजापुर के राजा इब्राहिम आदिल शाह के के लिए किताब था ये। महमूद गजन गजनी के साथ प्रसिद्ध इतिहासकार अलबरूनी ग्यारहवीं सदी में भारत आया। उसकी पुस्तक है किताब उल हिंद। अलबरूनी की पुस्तक क्या है? किताब उल किताब उल हिंद से तत्कालीन भारत की मुख्यतः सामाजिक सांस्कृतिक स्थिति की जानकारी मिलती है। पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान अलबरूनी था। पुराणों का अध्ययन किया था इसने, अलबरूनी ने, और ये पहला आदमी था जिसने किया था मुस्लिम में। उसका जन्म नौ सौ तिहत्तर ईस्वी में हुआ था। वह खीवा प्राचीन ख्वारिज्म का रहने वाला था। अलबरूनी मात्र इतिहासकार ही नहीं था, उसके ज्ञान और रुचियों की व्याप्ति जीवन के अन्य क्षेत्रों तक थी, जैसे खगोल विज्ञान, भूगोल, तर्कशास्त्र, औषधि विज्ञान, गणित, धर्म, धर्मशास्त्र। उसने संस्कृत का अध्ययन किया और अनेक संस्कृत रचनाओं का उपयोग किया, जिसमें ब्रह्मगुप्त, बलभद्र तथा वराहमिहिर की रचनाएँ विशेष रूप से उल्लेखनीय हैं। उसने जगह जगह भागवत गीता, विष्णु पुराण तथा वायु पुराण को उद्धित उद्घित किया है। अलबरूनी ने अरबी भाषा में तहकीक हिंद की रचना की थी। सर्वप्रथम एडवर्ड साची सचाऊ ने अरबी भाषा से इस ग्रंथ का अनुवाद अंग्रेजी भाषा में किया। इसका अनुवाद हिंदी में रजनीकांत शर्मा द्वारा किया गया। संस्कृत मुद्रा लेख के साथ चांदी के सिक्के महमूद गजनवी ने, चांदी का सिक्का याद रखिएगा किसने किया? महमूद गजनवी ने जारी किए। महमूद गजनवी द्वारा जारी चांदी के सिक्कों के दोनों तरफ दो अलग अलग भाषाओं में मुद्रा लेख अंकित थे। ऊपरी भाग पर अंकित ऊपरी भाग पर अंकित मुद्रा लेख अरबी भाषा में था तथा दूसरी तरफ़ अंकित लेख संस्कृत भाषा में था। मध्य एशिया के शासक शिहाबुद्दीन मुहम्मद गोरी ने ग्यारह सौ बिरानवे में तराइन के द्वितीय युद्ध में पृथ्वीराज तृतीय को पराजित किया था। ये तो बहुत फ़ेमस था, है ना? इलेवन नाइन्टी थ्री में तराइन का तीसरा, सॉरी सॉरी तृतीय को पृथ्वीराज तृतीय को तराइन के द्वितीय युद्ध में किया था पराजित। एक सेकेंड। शिहाबुद्दीन महमूद गोरी ने ग्यारह सौ बिरानवे में तराइन के द्वितीय युद्ध में पृथ्वीराज तृतीय को पराजित किया था। शिहाबुद्दीन शिवा शिहाबुद्दीन महमूद गोरी का प्रथम आक्रमण ग्यारह सौ पचहत्तर में मुल्तान पर हुआ था और बारह सौ पाँच ईस्वी तक वह बराबर साम्राज्य बराबर साम्राज्य विस्तार अथवा पूर्व विजित राज्यों की रक्षा के लिए भारत पर चढ़ाई करता रहा। ग्यारह सौ अठहत्तर ईस्वी में महमूद गोरी ने गुजरात पर आक्रमण किया, किंतु मूल राज द्वितीय या भीमदेव द्वितीय ने अपनी योग्य एवं साहसी विधवा माँ नायिका देवी के नेतृत्व में आबू पर्वत के निकट गोरी का मुकाबला किया और उसे परास्त कर दिया। भीम द्वितीय ने गोरी को परास्त किया था, याद रखिएगा। उनकी माता के नेतृत्व में इसने आबू के पर्वत के निकट उसको परास्त किया। यह गोरी की भारत में पहली पराजय थी। ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में पृथ्वीराज द्वितीय और गोरी के मध्य तराइन का प्रथम युद्ध हुआ। इस युद्ध में मुहम्मद गोरी की पराजय हुई। ग्यारह सौ बिरानवे ईस्वी में तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ, इसमें मोहम्मद गोरी ना जीत गया और पृथ्वीराज तृतीय की पराजय हो गई थी। भारत में मुस्लिम शक्ति की स्थापना हुई। यह युद्ध भारतीय इतिहास में अत्यधिक महत्वपूर्ण था। फिर 1194 ईस्वी में चंदावर के युद्ध में मोहम्मद गोरी ने कन्नौज के गढ़वाल राजा जयचंद को पराजित किया। चंदावर वर्तमान उत्तर प्रदेश के फिरोजाबाद ज़िले में यमुना तट पर स्थित है। मोहम्मद गोरी के सिक्कों पर एक तरफ़ देवी लक्ष्मी की आकृति बनी और दूसरे तरफ़ कलमा यानी अरबी में खुदा हुआ है। गोरी की विजयों के बाद उत्तर भारत में इक्ता प्रथा स्थापित हुआ। मोहम्मद गोरी के विजय के बाद इक्ता प्रथा स्टार्ट हुआ। ग्यारह सौ बिरानवे ईस्वी में तराइन के द्वितीय युद्ध में कुतुबुद्दीन ऐबक ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। वस्तुतः ग्यारह सौ बिरानवे से बारह सौ छः तक उसने गोरी के प्रतिनिधि के रूप में उत्तरी भारत के विजयी भागों का प्रशासन संभाला। इस अवधि में ऐबक ने उत्तरी भारत में तुर्की शक्ति का विस्तार भी किया।
बिहार और बंगाल की विजय के बारे में गोरी अथवा ऐबक ने सोचा भी न था। इस कार्य को गोरी के एक साधारण दास इख्तियारुद्दीन मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी ने किया। उसने बिहार की विजय की तथा नालंदा एवं विक्रमशिला को तहस नहस कर डाला। ये बहुत इंपॉर्टेंट है बिहार के लिए। बख्तियार खिलजी पहले हर हर साल क्वेश्चन पूछा जाता जाता था। बिहार की विजय की तथा नालंदा एवं विक्रमशिला को तहस नहस कर डाला। उसने ग्यारह सौ अंठानवे से बारह सौ तीन में के मध्य बंगाल पर आक्रमण किया। उस समय वहाँ का शासक लक्ष्मण सेन था। वह बिना युद्ध किए ही भाग निकला। तुर्की सेना ने राजधानी नदिया में प्रवेश कर बुरी तरह लूटपाट की। राजा की अनुपस्थिति में नगर ने आत्मसमर्पण कर दिया। लक्ष्मण सेन ने भागकर पूर्वी बंगाल में शरण ली और वहीं कुछ समय तक शासन करता रहा। इख्तियारुद्दीन ने भी संपूर्ण बंगाल को जीतने का प्रयत्न नहीं किया। इख्तियारुद्दीन ने लखनौती को अपनी राजधानी बनाई। इख्तियार या बख्तियार खिलजी है। प्रोफेसर हबीब के अनुसार तुर्कों द्वारा उत्तर पश्चिम की विजय ने क्रमशः शहरी क्रांति और ग्रामीण क्रांति को जन्म दिया। चलिए इतना ही है इसमें। इस वीडियो में हम लोग दिल्ली सल्तनत का गुलाम वंश देखेंगे। गुलाम वंश सबसे पहला वंश था दिल्ली सल्तनत का। चलिए देखते हैं। 1206 से 1290 यानी 1206 से 1290 तक दिल्ली सल्तनत के सुल्तान गुलाम वंश के सुल्तानों के नाम से विख्यात हुए, जिसका संस्थापक कुतुबुद्दीन ऐबक है। जो इससे पहले वाले लेक्चर में हम लोग देखे थे ना आ, क्या मुस्लिम आक्रमण में तो देखे थे कुतुबुद्दीन ऐबक जो था वो दास था, मतलब उसमें देखे नहीं थे लेकिन कुतुबुद्दीन ऐबक का नाम आया था, बख्तियार खिलजी का नाम आया था। तो ये जो कुतुबुद्दीन ऐबक थे इन्होंने दिल्ली सल्तनत का गुलाम वंश का स्थापना किया था। यद्यपि वे एक वंश के नहीं थे, क्योंकि ये वंश नहीं थे, गुलाम थे, वे सभी तुर्क थे तथा उनके वंश पृथक पृथक थे। साथ ही वे स्वतंत्र माता पिता की संतान थे। अतः इन सुल्तानों को गुलाम वंश के सुल्तान कहने के स्थान पर प्रारंभिक तुर्क सुल्तान या दिल्ली के ममलुक सुल्तान कहना अधिक उपयुक्त होगा। गुलाम वंश को ही ममलुक वंश भी बोला जाता है। भारत में गुलाम वंश का प्रथम शासक कुतुबुद्दीन ऐबक ये 1206 से 10 तक थे। वह ऐबक नामक तुर्क जनजाति का था। ये जो है ना कुतुबुद्दीन ऐबक, तो ऐबक इनका जो है ना जनजाति का नाम था। बचपन में उसे निशापुर के काजी फर्रुखुद्दीन अब्दुल्ला अजीज कुफी।
काजी फर्रुखुद्दीन अब्दुल अजीज कूफी ने एक दास के रूप में खरीदा था। किसने खरीदा था? एक काजी थे फर्रुखुद्दीन अब्दुल, इन्होंने खरीदा था। ऐबक बचपन से ही अति सुरीले स्वर में कुरान पढ़ता था। इसको ना कुरान आता था तो ये कुरान पढ़ता था, जिस कारण वह कुरान ख्वां, कुरान का पाठ करने वाला, कुरान खां का भी इनको इस नाम से ये प्रसिद्ध हो गए थे। बाद में वह निशापुर से गजनी लाया गया। निशापुर से ये कहाँ लाया गया है? गजनी लाया गया, जहाँ उसे महमूद गोरी ने खरीद लिया। महमूद गोरी ने खरीद लिया। अपनी प्रतिभा, लगन और ईमानदारी के बल पर शीघ्र ही ऐबक ने गोरी का विश्वास प्राप्त कर लिया। गोरी ने उसे अमीर आखूर के पद पर प्रोन्नत कर दिया। अमीर आखूर के पद पर प्रोन्नत कर दिया। उसने अपना राज्याभिषेक मुहम्मद गोरी के मृत्यु के पश्चात जून 1206 में कराया था। ऐबक की राजधानी ऐबक की राजधानी लाहौर थी। ये याद रखिएगा कि ऐबक का राजधानी कहाँ था? लाहौर था। ऐबक ने कभी सुल्तान की उपाधि धारण नहीं की थी। इसने कभी सुल्तान की उपाधि नहीं धारण की थी। स्टेटमेंट वाइज भी आ सकता है ना ऐबक के बारे में कि ऐबक का राजधानी कहाँ लाहौर था क्या? ऐबक कभी सुल्तान का उपाधि या ऐबक ने सुल्तान की उपाधि धारण की तो इसने सुल्तान की उपाधि नहीं धारण की थी। उसने केवल मलिक सिपा सलाहकार, मलिक सिपह सलार की पदवियों से ही अपने को संतुष्ट रखा। गोरी के उत्तराधिकारी गियासुद्दीन महमूद के महमूद से मुक्ति पत्र प्राप्त करने के बाद 1208 में ऐबक को दासता से मुक्ति मिला। किसने इसको मुक्त किया था? गियासुद्दीन महमूद। गियासुद्दीन महमूद ने इसे दास से मुक्त कर दिया। अपनी उदारता के कारण कुतुबुद्दीन ऐबक इतना अधिक दान करता था कि उसे लाख बख्श यानी लाखों का दान देने वाला भी कहा जाता था। ये लाख बख्श कुतुबुद्दीन ऐबक का राजधानी लाहौर। बचपन में ये कुरान खां के नाम से जाना जाता था। इसने क्या किया? आ, कभी राजा महाराजा का ये धारण नहीं किया था सुल्तान वुल्तान। इसने क्या खुद को सिपाह सलाहकार और ममलुक नाम से मलिक मलिक से और ये बहुत दान देते थे, इसलिए इनको लाख बख्श भी यानी लाखों का दान देने वाला के नाम से जाना जाता है। ऐबक ने दिल्ली में कुतुब कुतुब कुव्वत उल इस्लाम कुव्वत उल इस्लाम और अजमेर में अढ़ाई दिन का झोपड़ा नामक मस्जिद का निर्माण करवाया। ये क्वेश्चन भी बहुत पूछा जाता है, अढ़ाई दिन का झोपड़ा क्या है? तो ये एक मस्जिद है। कुब्बत उल इस्लाम और अजमेर में अढ़ाई दिन का झोपड़ा नामक मस्जिद निर्माण करवाया। उसने दिल्ली में स्थित कुतुब मीनार का निर्माण कार्य प्रारंभ किया था। कुतुब उद्दीन ऐबक ने ही कुतुब मीनार का स्टार्ट करवाया, बट ये कंप्लीट नहीं करवा पाया था, इल्तुतमिश उसे कंप्लीट करवाया। ठीक है, कुतुब मीनार का निर्माण स्टार्ट करवाया जिसे इल्तुतमिश ने पूरा किया था। पूरा किसने किया? इल्तुतमिश। फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल में इसकी चौथी मंजिल को काफ़ी हानि पहुँची थी। चौथी मंजिल जो है उसको हानि पहुँचा था किसके समय में? फिरोज शाह तुगलक। फिरोज शाह तुगलक के समय में। फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल में इसकी चौथी मंजिल को काफ़ी हानि पहुँची, जिस पर फिरोज ने चौथी मंजिल के पुनर्निर्माण के साथ साथ पांचवी मंजिल का निर्माण करवाया। इसने फिफ्थ मंजिल भी जुड़वा दिया। कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु चौगान चौगान के खेल यानी पोलो खेलने, चौगान के खेल आधुनिक पोलो का, पोलो की भांति का एक खेल में घोड़े से गिरने के दौरान 1210 ईस्वी में मृत्यु हो गई थी। उसे लाहौर में दफनाया। लाहौर ही तो इसकी राजधानी थी ना, तो लाहौर में इसको दफना दिया गया। दिल्ली सल्तनत का पहला वास्तविक सुल्तान इल्तुतमिश था। ओरिजिनल जो माना जाता है वास्तविक सुल्तान वो इल्तुतमिश को माना जाता है। उसने सुल्तान के पद की स्वीकृति खलीफा से प्राप्त की थी। इसने स्वीकृति किससे? खलीफा से मांग लिया था। खलीफा ने इल्तुतमिश के शासन की पुष्टि उस सारे क्षेत्र में कर दी जो उसने विजय किया था और उसे सुल्तान आजम, इल्तुतमिश को सुल्तान आजम की उपाधि प्रदान की गई। गुलाम का गुलाम, गुलाम का गुलाम कौन है? ऐबक, जो स्वयं गुलाम था। गुलाम का गुलाम ऐबक, जो स्वयं गुलाम था का गुलाम इल्तुतमिश ने कहा, इल्तुतमिश को कहा जाता है, क्योंकि इल्तुतमिश किसका गुलाम था? कुतुबुद्दीन ऐबक का। और ऐबक किसका गुलाम था? गोरी का। ठीक है, इल्तुतमिश इल्बरी जनजाति का तुर्क था। ये भी तुर्क था, लेकिन इसका जो था ना जनजाति इल्बरी था। इल्तुतमिश का जनजाति इल्बरी था। सुल्तान बनने से पहले वह बदायूं का सूबेदार था, बदायूं का सूबेदार था। 1205 या 1206 में खोखर जाति के विद्रोह को दबाने के लिए किए गए अभियान में वह मोहम्मद गोरी और ऐबक के साथ था। जब यहाँ पे एक विद्रोह हुआ था खोखर जाति के साथ, तो उस समय मोहम्मद गोरी के साथ और ऐबक के साथ कौन था? इल्तुतमिश भी था। युद्ध में उसे साहस और कौशल का परिचय दिया। युद्ध में उसने क्या किया? अपना साहस और कौशल का परिचय दिया, जिससे प्रभावित होकर गोरी ने इल्तुतमिश को दासता से मुक्त कर दिया, मुक्त करने का आदेश दिया। गोरी ने इल्तुतमिश को दासता से मुक्त करने का आदेश दे दिया था। नेक्स्ट है, मंगोल नेता चंगेज खान भारत की उत्तर पश्चिमी सीमा पर इल्तुतमिश के शासनकाल में आया था। कब आया था?
मंगोल नेता चंगेज खां भारत की उत्तर पश्चिमी सीमा पर इल्तुतमिश के शासनकाल में आया था। कब आया था ये? इल्तुतमिश के शासनकाल में कौन आया था? चंगेज खां। बहुत ही क्रूर था ये, ठीक है। चंगेज खां के प्रकोप से रक्षार्थ ख्वारिज्म शाह का पुत्र जलालुद्दीन मंग मंगबर्नी सिंधु नदी तक पहुँचा था। संभवतः चंगेज खां ने इल्तुतमिश के पास अपने दूत भेजे थे कि वह मंगबर्नी की सहायता न करे, अतः इल्तुतमिश ने उसकी कोई सहायता न की और जब मंगबर्नी 1224 ईस्वी में भारत से चला गया तो इस समस्या का समाधान हो गया। इल्तुतमिश ने बिहार शरीफ इल्तुतमिश ने बिहार शरीफ एक बाढ़ पर अधिकार कर, बाढ़ बाढ़ एक जगह है है ना, पटना से सटा हुआ ही है बाढ़, बाढ़ एक जगह है। इल्तुतमिश ने बिहार शरीफ एवं बाढ़ पर अधिकार कर राजमहल की पहाड़ियों में तेलियागढ़ी के समीप हिसामुद्दीन एवाज को पराजित किया। एवाज ने इल्तुतमिश की अधीनता स्वीकार कर ली। इल्तुतमिश ने एवाज के स्थान पर मलिक जानी को, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, मलिक जानी को बिहार का सूबेदार नियुक्त किया गया। किसने मलिक जानी को सूबेदार बनाया था? बिहार का सूबेदार इल्तुतमिश ने मलिक जानी को बनाया था। नेक्स्ट है, इल्तुतमिश ने ही भारत में सल्तनत काल में सर्वप्रथम युद्ध अरबी सिक्के चलाए थे। शुद्ध शुद्ध अरबी सिक्के इल्तुतमिश ने ही भारत में सल्तनत काल में सर्वप्रथम शुद्ध अरबी सिक्के चलाए थे। सल्तन सल्तनत युग के दो महत्वपूर्ण सिक्के चांदी का चांदी का टका टका किसका बना था? चांदी का 175 ग्रेन और तांबे का जित्तल उसी ने आरंभ किए तथा सिक्कों पर टक टकसाल का नाम लिखवाने की परंपरा शुरू की। बारह सौ उनतीस ईस्वी में इल्तुतमिश को बगदाद के खिलाफ बगदाद के खलीफा से खिल्लत का प्रमाण प्राप्त हुआ। बारह सौ उनतीस में इल्तुतमिश को क्या खिल्लत का प्रमाण प्राप्त हुआ, जिसे इल्तुतमिश वैध सुल्तान और दिल्ली सल्तनत स्वतंत्र राज्य बन गया। इब्न बतूता के वर्णन से ज्ञात होता है कि इल्तुतमिश ने अपने महल के सामने संगमरमर की दो शेरों की मूर्तियाँ स्थापित कराई थी, जिसे जिनके गले में दो घंटियाँ लटकी हुई थी, जिनको बजाकर कोई भी व्यक्ति सुल्तान से न्याय की मांग कर सकता था। और यही वाला घंटी ना इसकी बेटी जो रजिया सुल्तान थी उसको भी काम आया। इल्तुतमिश ने सभी शहरों में काजी और अमीर दाद नामक अधिकारी नियुक्त किए। डॉक्टर आर पी त्रिपाठी के अनुसार, किनके अनुसार? आर पी त्रिपाठी के अनुसार भारत में मुस्लिम संप्रभुता का इतिहास इल्तुतमिश से आरंभ होता है।
सर बलूज सर ब्लूजले हेग के अनुसार इल्तुतमिश गुलाम शासकों में सबसे महान था। डॉक्टर ईश्वरी प्रसाद के अनुसार इल्तुतमिश निसंदेह गुलाम वंश का वास्तविक संस्थापक था। सारे लोग अपना अपना विचार दिए हैं इसके बारे में। मध्यकालीन भारत की प्रथम महिला शासिका रजिया सुल्तान। रजिया सुल्तान इल्तुतमिश की बेटी थी और ये किससे एक इसका दास था, उस, उसको पसंद करती थी। मध्यकालीन भारत की प्रथम महिला शासिका रजिया सुल्तान। व्यक्तिगत दृष्टि से उसने भारत में पहली बार स्त्री के संबंध में इस्लाम की परंपराओं का उल्लंघन किया और राजनीतिक दृष्टि से उसने राज्य की शक्ति को सरदारों अथवा सूबेदारों में विभाजित करने के करने के स्थान पर सुल्तान के हाथों में केंद्रित करने पर बल दिया तथा इस प्रकार उसने इल्तुतमिश के संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न राजतंत्र के सिद्धांत का समर्थन किया, जो उस समय की परिस्थितियों में तुर्की राज्य के हित में था। रजिया बेगम को सत्ताच्युत करने में तुर्कों का हाथ था। उन्होंने भटिंडा के गवर्नर मलिक अल्तुनिया के नेतृत्व में, ये अल्तुनिया भी बहुत फ़ेमस नाम है, नेतृत्व में रजिया के विरुद्ध विद्रोह कर उसे सत्ता से हटाया था। सुल्तान बलबन का पूरा नाम गियासुद्दीन बलबन था। बलबन ने बारह सौ छियासठ से बारह सौ छियासी तक सुल्तान के रूप में सल्तनत की बागडोर संभाली। बलबन बचपन में ही कहाँ गया, एक सेकेंड, बारह सौ छियासी तक सुल्तान के रूप में सल्तनत की बागडोर संभाली। उसे उलुग खां के नाम से भी जा, जाना जाता है। बलबन को क्या उलुग खां के नाम से जाना जाता है। वास्तविक नाम बहाउद्दीन था। इल्तुतमिश की भांति वह भी इल्बरी तुर्क था। बच बलबन बचपन में ही मंगोलों द्वारा पकड़ लिया गया था, जिन्होंने उसे गजनी में बसरा के निकासी निवासी ख्वाजा जल जमालुद्दीन के हाथों बेच दिया। अंतर अंतर बारह सौ बत्तीस ईस्वी में उसे दिल्ली लाया गया, जहां इल्तुतमिश ने 1233 ईस्वी में ग्वालियर विजय के पश्चात उसे खरीदा। उसकी योग्यता से प्रभावित होकर इल्तुतमिश ने उसे खसदार का पद दिया। रजिया के काल में वह अमीर शिकार के पद पर पहुँच गया। कहाँ पे? अमीर शिकार। रजिया के विरुद्ध षड्यंत्र में उसने तुर्की सरदारों का साथ दिया। किसका साथ दिया? तुर्की सरदारों का साथ दिया। फलस्वरूप बहराम शाह के सुल्तान बनने के बाद उसे अमीर आखूर का पद मिला। बदरुद्दीन रूमी की कृपा से उसे रेवाड़ी की जागीर मिली। मसूद मसूद शाह को सुल्तान बनाने में उसने तुर्की अमीरों का साथ दिया, जिसके फलस्वरूप उसे हांसी की सूबेदारी दी गई। 1249 यानी बारह सौ उनचास ईस्वी में बलबन ने अपनी पुत्री हुजैदा का विवाह सुल्तान नासिरुद्दीन से किया। इस अवसर पर उसे उलुग खां की उपाधि मिली। बलबन को क्या मिला? उलुग खां की उपाधि मिली और नायाब ममलिकता का ममलिकात का पद दिया गया। बारह सौ छियासठ ईस्वी में बलबन दिल्ली के राजगद्दी पर आसीन हुआ था। बलबन के विषय में कहा कहा गया है कि उसे रक्त और लौह की नीति अपनाई थी। बलबन के राजत्व सिद्धांत की दो मुख्य विशेषताएँ थे। प्रथम, सुल्तान का पद ईश्वर के द्वारा प्रदत्त होता है और द्वितीय, सुल्तान का निरंकुश होना आवश्यक है। सुल्तान का निरंकुश होना आवश्यक है और सुल्तान का पद ईश्वर के द्वारा प्रदत्त है। रक्त और लौह की नीति बलबन ने ही अपनाई थी। नेक्स्ट है, बलबन ने फारस के लोक प्रचलित वीरों से प्रेरणा लेकर अपना राजनीतिक आदर्श निर्मित किया था। उनका अनुकरण करते हुए उसने राजत्व की प्रतिष्ठा को उच्च सम्मान दिलाने का प्रयत्न किया। राजा को धरती पर ईश्वर का प्रतिनिधि नियामता ए खुदाई माना गया। नियामत खुदाई नियामत ए खुदाई। उसने, उसके अनुसार मान मर्यादा में वह केवल पैगंबर के बाद है। राजा जिल्ले अल्लाह या जिल्ले इलाही अर्थात ईश्वर का प्रतिबिंब है। वह दिल्ली का प्रथम सुल्तान था जिसने राजत्व संबंधी सिद्धांतों का स्थापना किया। उसने अपने पुत्र बुगरा खां से कहा था, सुल्तान का पद निरंकुशता का सजीव प्रतीक है। बलबन ने ईरानी बादशाहों के कई परंपराओं को अपने दरबार में आरंभ किया। उसने सिजदा सिजदा यानी भूमि पर लेटकर अभिवादन करना और पाबोस यानी सुल्तान के चरणों को चूमना की रीतियाँ आरंभ की। उसने अपने दरबार में प्रतिवर्ष फारसी त्यौहार नौरोज, ये देखिएगा पाबोस जो सुल्तान के चरण को चूमना है, सिजदा यानी भूमि पर लेट के अभिवादन करना और नौरोज एक फारसी त्यौहार है, ये सब स्टार्ट किया था। मंगोलों से मुकाबला करने के लिए बलबन ने एक सैन्य विभाग दीवान अर्ज की स्थापना की थी। बलबन ने अपना सेना मंत्री दीवान अर्ज इमादुल मुल्क को बनाया था। इमादुल मुल्क जो है ये दीवान अर्ज के सेना मंत्री सेना मंत्री बने थे, जो अत्यंत ईमानदार और परिश्रमी व्यक्ति थे। बलबन ने उसे वजीर के आर्थिक नियंत्रण से मुक्त रखा ताकि उसे धन की कमी ना हो। चलिए तो इस लेक्चर में इतना ही। हम लोग दिल्ली सल्तनत के गुलाम वंश को कर लिए हैं। अब इस वीडियो में क्या करेंगे, खिलजी वंश। ठीक है, तो खिलजी वंश का नोट्स देखते हैं क्या है। जलालुद्दीन खिलजी ने 1290 में खिलजी वंश की स्थापना की थी। खिलजी वंश का स्थापना किसने किया है? जलालुद्दीन खिलजी ने कब किया है? 1290 में।
इसने अपना राज्याभिषेक 1290 में कैकूबाद द्वारा बनवाए गए अपूर्ण किलोखरी यानी किलूगढ़ी के महल में करवाया था। डॉक्टर ए एल श्रीवास्तव के अनुसार जलालुद्दीन खिलजी दिल्ली का प्रथम सुल्तान था जिसने उदार निरंकुशवाद के आदर्श को अपने सामने रखा। जलालुद्दीन जब दिल्ली का सुल्तान बना तब उसने अलाउद्दीन को अमीर ए तुजुक का पद दिया था। अलाउद्दीन को क्या दिया था? अमीर ए तुजुक का पद दिया था तथा अपनी पुत्री का विवाह अलाउद्दीन से किया। मलिक छज्जू के विद्रोह को दबाने में महत्वपूर्ण भूमिका के कारण अलाउद्दीन खिलजी को कड़ा मानिकपुरी, मानिकपुर की सूबेदारी प्राप्त हुई। अलाउद्दीन दिल्ली का पहला सुल्तान था। अलाउद्दीन दिल्ली का पहला सुल्तान था जिसने धर्म पर राज्य का नियंत्रण स्थापित किया। धर्म पर अब राज्य का अभी क्या है, अभी तो वैसे धर्म और राज्य अलग अलग ही चलता है, तो धर्म पर राज्य का नियंत्रण स्थापित किया। पहले जो था ना, धर्म राज्य को चलाता था। उसने अपने आप को यामीन उल खिलाफत नासरी अमीर उल मुमनीन बताया। बहुत बड़ा चीज बताया अपने आप को, यामीन उल खिलाफत नासरी अमीर उल मुमनिक। वह उलेमा वर्ग के प्रभाव से मुक्त रहा। अलाउद्दीन खिलजी एक महत्वाकांक्षी सुल्तान था। उसने सिकंदर सानी यानी द्वितीय सिकंदर की उपाधि ली थी। द्वितीय सिकंदर यानी सिकंदर सानी किसने लिया है ये? अलाउद्दीन खिलजी ने सिकंदर सानी यानी दूसरा सिकंदर का उपाधि धारण किया। उसे अपने सिक्कों पर अंकित करवाया, धारण की और उसे अपने सिक्कों पर भी अंकित करवाया था। अलाउद्दीन का प्रसिद्ध सेनापति जफर खां, इसका सेनापति अलाउद्दीन खिलजी का जो सेनापति हैं जफर खां, मंगोलों के विद्रोह विरुद्ध लड़ता हुआ मारा गया था। ये जफर खां जो है ना अलाउद्दीन के, ये मर गए थे कब? मंगोल से युद्ध करते हुए, जो अपने समय का श्रेष्ठ और साहसी सेनापति था। पद्मिनी, ये पद्मिनी वाला तो आप लोग मूवी भी देखे हुए होइएगा तो पता ही होगा। पद्मिनी राणा रतन सिंह की पत्नी थी। अलाउद्दीन खिलजी के मेवाड़ की राजधानी चित्तौड़ पर आक्रमण के दौरान राणा रतन सिंह की मृत्यु हो जाने के कारण रानी पद्मिनी ने जौहर कर लिया तथा पद्मिनी की कहानी का आधार 1540 ईस्वी में मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा लिखित काव्य पुस्तक पद्मावत में है। पद्मावत किसका लिखा हुआ है? तो मलिक मोहम्मद जा जायसी, मलिक मोहम्मद जायसी का है पद्मावत। ये मूवी भी है, आप लोग देखे ही होइएगा मोस्टली लोग। अलाउद्दीन के शासनकाल के प्रारंभ में कुछ विद्रोह हुए। इन विद्रोह के कारण कारणों पर विचार करके अलाउद्दीन खिलजी ने इसे समाप्त करने के लिए चार अध्यादेश जारी किए। पहले अध्यादेश के द्वार, के द्वारा उपहार, पेंशन, दान में प्राप्त भूमि आदि व्यक्तियों से वापस ले ली गई। देखिए, पहला अध्यादेश क्या था ना कि जो किसी को जैसे उपहार में मिला हो, पेंशन में मिला हो, दान में मिला हो, ये सब जो मिला हुआ था लोगों को भूमि, तो इसको ना वापस ले लिया, वापस ले ली गई तथा सरकारी अधिकारियों को सभी व्यक्तियों से अधिकार, अधिकाधिक कर लेने का आदेश दिया। कर भी बहुत ज़्यादा देना है, जो गिफ्ट में आपको ज़मीन मिला था वो भी वापस ले लेना है। दूसरा अध्यादेश के अनुसार गुप्तचर विभाग का संगठन संगठन किया। दूसरे में क्या है, गुप्तचर विभाग। अब गुप्तचर अभी भी तो देखिए इंडिया में रॉ है, आ, है ना, तो ऐसा गुप्तचर आईबी है, ज़रूरी होता है किसी भी राज्य के लिए। तीसरे अध्यादेश के अनुसार मादक द्रव्य यानी शराब, भांग आदि का प्रयोग तथा जुआ खेलने पर रोक लगा दी। अभी बिहार में शराब पे रोक लगा हुआ है ना, दिल्ली में शराब के कारण कितने लोग अंदर चले गए। चौथे अध्यादेश द्वारा सरदारों एवं अमीरों की दावतों, विवाह संबंधों पर प्रतिबंध लगा दिया गया। <laughs> चौथा वाला था सबसे सही, अमीरों की दावतों, विवाह संबंधों पर प्रतिबंध लगा दिया गया। नेक्स्ट है, अलाउद्दीन के आक्रमण के समय देवगिरी का शासक रामचंद्र देव था। अलाउद्दीन के शासन काल में ना जो देवगिरी के राजा थे उनका नाम है रामचंद्र देव। बारह सौ छियानवे ईस्वी में देवगिरी के शासक रामचंद्र देव ने अलाउद्दीन के सफल आक्रमण के बाध्य होकर उसे प्रतिवर्ष एलिचापुर की आय भेजने का वादा किया था, परंतु 1305 से ईस्वी अथवा 1306 ईस्वी उसने उस कर को दिल्ली नहीं भेजा, जिस कारण 1307 ईस्वी में अलाउद्दीन ने मलिक काफूर, एक मलिक काफूर भी इनका आक्रमणकारी था, नेतृत्व में एक सेना देवगिरी पर आक्रमण करने के लिए भेजा। राजा रामचंद्र युद्ध में पराजित हुआ और उसने आत्मसमर्पण कर दिया। अलाउद्दीन ने रामचंद्र देव के प्रति सम्मानपूर्ण व्यवहार किया तथा उसे राय रायन की उपाधि दी। छह माह पश्चात उसे एक लाख सोने का टका और नवसारी का जिला देकर उसके राज्य वापस भेज दिया गया। 1312 ईस्वी में मलिक काफूर ने रामचंद्र के पुत्र शंकर देव के विरुद्ध भी एक अभियान का नेतृत्व किया था। मलिक काफूर को अल्लाह अलाउद्दीन ने अपनी गुजरात विजय के दौरान प्राप्त किया था। मलिक काफूर इनको कब मिला था? गुजरात का जब विजय किया इसने अलाउद्दीन खिलजी में, तब मिला था। हजार दिनारी भी कहा जा, इसे हजार दिनारी भी कहा जाता। मलिक काफूर को अलाउद्दीन पहला सुल्तान था जिसने भूमि की पैमाइश कराकर लगान वसूल करना आरंभ किया। अलाउद्दीन खिलजी जो है, इन्होंने ही सबसे पहले ज़मीन का पैमाइश किया जाएगा, उसके आधार पर कर, यही सबसे सही तरीका भी होता है। भूमि की पैमाइश कराकर लगान वसूल करना आरंभ किया था। अपनी व्यवस्था को लागू करने के लिए अलाउद्दीन ने एक पृथक विभाग दीवाने मुस्तक राज, दीवाने मुस्तक राज की स्थापना की थी। अलाउद्दीन ने परंपरागत लगान अधिकारियों, खुद मुकदम और चौधरी से लगान वसूल करने का अधिकार छीन लिया। पहले ना खुद मुकदम और चौधरी लोग लगान वसूलते थे, लेकिन ये एक दीवाने मुस्तक राज का स्थापना किया था और उसके थ्रू हम ले आएगा, और वो भी ज़मीन का पैमाइश करने के बाद। अच्छा अच्छा काम किया अलाउद्दीन खिलजी ने, ठीक है, कुछ गलत काम भी किया है। अलाउद्दीन ने परंपरागत लगान अधिकारियों, खुद मुकदम एवं चौधरी से लगान वसूल कर, करने का अधिकार छीन लिया। उसने सारे विशेषाधिकार समाप्त कर दिए। उनकी भूमि पर से कर लिया जाने लगा और बाकी अन्य सभी कर भी लिए गए, जिसके कारण खुद खुद यानी कि जमींदार और बालाहार बालाहार साधारण किसान। खुद किसको कहते हैं? जमींदार को। और बालाहार किसको बोलते हैं? साधारण जो किसान होते हैं। में कोई अंतर नहीं रहा। अलाउद्दीन की राजस्व और लगान व्यवस्था का मुख्य उद्देश्य एक शक्तिशाली और निरंकुश राज्य की स्थापना करना था। उसने उन सभी व्यक्तियों से भूमि छीन ली जिन्हें वह मिल्क यानी राज्य द्वारा प्रदत्त संपत्ति, इनाम, इंदत राज, पेंशन तथा वक्फ यानी धर्मार्थ प्राप्त हुई भूमि थी आदि के रूप में मिली थी। फलतः खालिसा यानी खालसा भूमि के क्षेत्र में अत्यधिक वृद्धि हुई। अलाउद्दीन खिलजी ने उपज का 50 परसेंट भूमि कर के रूप में निश्चित किया। ये बहुत ज़्यादा हो गया, हाफ आपको देना है भूमि कर के रूप में। अलाउद्दीन खिलजी भारत का प्रथम मुस्लिम शासक था जिसने भूमि की वास्तविक आय पर राजस्व निश्चित किया। भूमि के वास्तविक आय पर ही निश्चित किया गया था। अलाउद्दीन ने बाजार नियंत्रण या मूल्य नियंत्रण की नीति लागू की। बाजार नियंत्रण और मूल्य नियंत्रण की भी इसने क्या किया था कि मूल्य नियंत्रण किया था। अलाउद्दीन ने अपने बाजार नियंत्रण की सफलता के लिए कुशल कर्मचारी नियुक्त किए। उसने मलिक कबूल को सहना या बाजार का अधि अधीक्षक नियुक्त किया। बर्नी इन बाजार सुधारों का उद्देश्य मंगोलों के विरुद्ध एक विशाल सेना तैयार करना तथा हिंदुओं में विद्रोह के विचार न पनपने देने, देना बताता है।
सल्तनत कालीन शासक अलाउद्दीन खिलजी ने सर्व सार्वजनिक वितरण प्रणाली प्रारंभ की थी। अलाउद्दीन खिलजी द्वारा लगाए गए दो नवीन कर थे, घरी कर, एक क्या है घरी कर, जो कि घरों एवं झोपड़ियों पर लगाया जाता था, अभी भी तो हाउस टैक्स लगता है ना, तथा चराई कर जो कि जो कि दुधारू पशुओं पर लगाया जाता था। ये बहुत ज़्यादा है भाई कर कर, एक तो जो आप खेती कर रहे हो उसमें से पचास परसेंट दे दो, फिर घर में रह रहे हो उसका दो, फिर किसान अगर पशुपालक है वो पशुपालन कर रहा है तो उसको चराई पे कर लगाओ, सही बात है। तेरह सौ छः ईस्वी में, ईस्वी के बाद अलाउद्दीन खिलजी के समय में दिल्ली सल्तनत एवं मंगोलों के बीच सीमा रावी नदी थी। मंगोल और ये क्या नाम है अलाउद्दीन खिलजी के बीच में अब क्या रह गया, सीमा रावी नदी। सुल्तान गयासुद्दीन तुगलक के समय में सीर मुगल के नेतृत्व में तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में मंगोल सेना ने सिंधु को आवश्यक पार किया था, लेकिन सामान समाना समाना के सूबेदार मलिक सादी ने उन्हें हरा दिया था। मुबारक खिलजी ने स्वयं को खलीफा घोषित किया तथा अल ईमान अल इमाम उल इमाम खलीफतुल्लाह आदि उपाधियाँ धारण की, जिनके वह सर्वथा अयोग्य था। नरसुद्दीन नसीरुद्दीन खुसरवा खुसरवशाह पंद्रह अप्रैल से सात दिसंबर तेरह सौ बीस हिंदू से परिवर्तित मुसलमान था। इसने अपने नाम का खुतबा पढ़वाया तथा पैगंबर का सेनापति की उपाधि ग्रहण की। इसके विरोधियों ने इसे इस्लाम का शत्रु और इस्लाम खतरे में है का खतरे में है खतरे में खतरे में है का नारा दिया। ये किसके बारे में ऐसा बताया जा रहा है? नासिरुद्दीन खुसरवह शाह, खुसरव शाह जो है, नासिरुद्दीन खुसरव शाह, इनके बारे में बोला है कि कि इनके विरोधी जो है ना, ये इस्लाम का शत्रु इनको मानते थे और बोलता था कि इस्लाम जो है खतरे में, अभी भी बोला जाता है इस्लाम खतरे में है। चलिए तो ये भी वंश समाप्त हुआ, आप नेक्स्ट वीडियो में दूसरा देखते हैं। लास्ट वीडियो में हम लोग दिल्ली सल्तनत का खिलजी वंश कर चुके हैं, ठीक है। उससे पहले हम लोग क्या किए थे, स्लेव डायनेस्टी यानी कि गुलाम वंश, ठीक है। अब है तुगलक वंश का, तो तुगलक वंश देखते हैं। अलाउद्दीन के सेनापतियों में गयासुद्दीन तुगलक का गाजी मलिक तुगलक वंश का प्रथम शासक था। क्या है, अलाउद्दीन के सेनापतियों में गयासुद्दीन तुगलक या गाजी मलिक गाजी मलिक तुगलक वंश का प्रथम शासक था। ऐसे गयासुद्दीन तुगलक ही याद रखिएगा, ठीक है। गयासुद्दीन तुगलक जो है ये इसके संस्थापक माने जाते हैं। उसने तुगलक वंश की स्थापना की। उसकी माता हिंदू जाट महिला थी तथा पिता एक करौना जनपा जनजाति का तुर्क था। कौन सा जनजाति है? करौना। जो कोरोना आया था वो नहीं, करौना जनजाति का तुर्क था, जो बलबन का दास था। बलबन के दास थे ये गयासुद्दीन तुगलक के पिता। गयासुद्दीन तुगलक ने अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में कई महत्वपूर्ण अभियानों में नेतृत्व किया था। गयासुद्दीन तुगलक जो है ये अलाउद्दीन खिलजी के बहुत सारे अभियानों में बहुत महत्वपूर्ण नेतृत्व किया था। उसे मुल्तान तथा दीपालपुर का गवर्नर नियुक्त किया गया। ये कहाँ के गवर्नर थे? दीपालपुर का गवर्नर और मुल्तान के। इब्न बतूता के अनुसार उनतीस अवसरों उनतीस अवसरों पर उसने मंगोलों को पराजित किया, उन्हें भारत से बाहर खदेड़ा। इसलिए वह गाजी मलिक क्या नाम गाजी मलिक के नाम से प्रसिद्ध हुआ। खुसरो शाह को समाप्त करके उसने दिल्ली के सिंहासन पर अधिकार कर लिया तथा 8 सितंबर 1320 को सुल्तान बना। इसका एक नया एक नाम गाजी बेग तुगलक या गाजी तुगलक भी था। इसी कारण इतिहास में उसके उत्तराधिकारियों को भी तुगलक पुकारा जाने लगा और उसका वंश तुगलक वंश कहलाया। गयासुद्दीन तुगलक के समय में लगान किसानों से पहले ही तरह पैदावार का एक बटा पाँच से लेकर के एक तिहाई भाग वसूल किया जाने लगा। कितना लेने गया? वन फिफ्थ से लेकर के वन थर्ड तक। लेकिन अलाउद्दीन खिलजी तो भाई फिफ्टी परसेंट वन हाफ लेता था, ठीक है, एक बटा दो। आवश्यकता अनुसार आवश्यकता अनुसार अकाल की स्थिति में भूमि कर को माफ़ किया गया। जब अकाल वगैरह पड़ जाता है तो माफ़ कर दिया गया। राजस्व वसूली में सरकारी कर्मचारियों को हिस्सा न देकर मुक्त जागीर जागीरें दी गई। अब यहाँ पे क्या है, मुक्त जागीर को दिया गया। गयासुद्दीन तुगलक के समय में नस्ल एवं बटाई की प्रथा प्रचलन में रही। नस्ल एवं बटाई की प्रथा प्रचलन में रही। अलाउद्दीन के समय की कठोर दंड व्यवस्था समाप्त कर दी गई। अलाउद्दीन तो बहुत कठोर कठोर दंड बनाया था, तो ये जो है तुगलक इसने समाप्त कर दिया। परंतु कर न देने वालों, सरकारी धन की बेईमानी करने वालों और चोरों को कठोर दंड दिए जान दिए गए। बर्नी के अनुसार तुगलक शाह के न्याय से भेड़िए को भी इस बात का साहस नहीं था, नहीं होता था कि वह किसी भेड़ की ओर देखें।
दिल्ली सल्तनत के सभी सुल्तानों में मुहम्मद बिन तुगलक 1325 से तेरह सौ इक्यावन सर्वाधिक विद्वान एवं शिक्षित शासक था। लेकिन आप लोग अगर मोहम्मद बिन तुगलक का कहानी सुने होंगे ना तो बहुत हँसी आएगा, ठीक है। वो बहुत शिक्षित था, बहुत विद्वान था, लेकिन उसका जो काम सब था ना वो उल्टा ही पड़ जाता था, ठीक है। वह खगोल शास्त्र, गणित एवं आयुर्विज्ञान सहित अनेक विद्वानों में, विद्याओं में निपुण था। मोहम्मद बिन तुगलक ने कृषि की उन्नति के लिए एक नए विभाग दीवाने अमीर कोही, दीवाने अमीर को ही किस लिए बनाया गया था? मोहम्मद बिन तुगलक ने बनाया था कृषि के लिए दीवाने कोही की स्थापना की। इस विभाग का मुख्य कार्य कृषकों को प्रत्यक्ष सहायता देकर अधिक भूमि कृषि कार्य के अधीन लाना था। साठ वर्ग मील की भूमि का एक लंबा टुकड़ा इस कार्य के लिए चुना गया। भूमि पर कृषि सुधार किए गए और फसल चक्र के अनुरूप हेर फेर के साथ विभिन्न फसलों की खेती की गई। मोहम्मद बिन तुगलक के प्रयोगों में एक सबसे महत्वपूर्ण था राजधानी दिल्ली से दौलताबाद ले जाना। ये दिल्ली से कहाँ ले गए? दौलताबाद। ये बहुत ही बेकार इनका फैसला निकला, ये देवगिरी ले जाना। इब्न बतूता के अनुसार सुल्तान को दिल्ली के नागरिक असम्मानपूर्ण पत्र लिखते थे, इसलिए उन्हें दंड देने के लिए उसने दौलताबाद को राजधानी बनाने का निर्णय किया। डॉक्टर के ए निजामी के अनुसार, डॉक्टर के ए निजामी के अनुसार सुल्तान कुतुबुद्दीन कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी ने देवगिरी का नाम कुतुबाबाद रखा। देवगिरी का नाम इसने क्या रख दिया? कुतुबाबाद रखा। तथा मुहम्मद तुगलक ने दौलताबाद, मोहम्मद तुगलक ने क्या रख दिया इसका नाम? दौलताबाद। कुतुबुद्दीन मुबारक ने रखा था देवगिरी का नाम कुतुबाबाद और मोहम्मद तुगलक ने दौलताबाद डाल दिया और दौलताबाद ही ये शिफ्ट हो रहा था। देवगिरी को कुव्वत उल इस्लाम भी कहा गया। देवगिरी जो है, देवगिरी जगह का नाम है जिसको दौलताबाद कर दिया गया, इसको कुब्द उल इस्लाम भी कहा गया। मोहम्मद बिन तुगलक ने अपने सिक्कों पर अल सुल्तान जिल्ली अल्लाह, क्या लिखा है अपने सिक्के पे? अल सुल्तान जिल्ली अल्लाह, यानी सुल्तान ईश्वर की छाया है, ईश्वर सुल्तान का समर्थक है, आदि वाक्य अंकित करवाएँ। मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा जारी स्वर्ण सिक्कों को इब्न बतूता द्वारा दीनार की संज्ञा दी गई है। दीनार, ये जो सोना का सिक्का निकलवाया उसका नाम क्या है? दीनार। बर्नी मोहम्मद तुगलक की पाँच मुख्य योजनाओं का विशेष रूप से उल्लेख करता है। पहला, दोआब में कर की वृद्धि, देवगिरी यानी दौलताबाद को राजधानी बनाना, सांकेतिक मुद्रा जारी करना, खुरासान पर आक्रमण। ये खुरासान पे आक्रमण भी ना इसका बहुत <laughs> वो था, खराब निर्णय था। सांकेतिक मुद्रा बनाया जिससे क्या हुआ कि राज्य में दूसरे लोग भी सांकेतिक मुद्रा बनाने लगा। और कराचिल की ओर अभियान, कराचिल का सब का सब इसका जो पांचों फैसला है ना, ठीक, वो उतना ही बेकार है।
इब्न बतूता 1333 से 1347 मोरक्को मूल का अफ्रीकी यात्री था। इब्न बतूता कहाँ का है? अफ्रीका का है। यह मोहम्मद बिन तुगलक के कार्यकाल में भारत आया। मोहम्मद बिन तुगलक ने इसे दिल्ली का काजी दिल्ली का काजी नियुक्त किया। बाद में 1342 ईस्वी में उसे सुल्तान का राजदूत बनाकर चीन भेजा गया। इब्न बतूता ने किताब उल रेहला, किताब उल रेहला नामक अपनी पुस्तक में अपनी यात्रा का विवरण प्रस्तुत किया। सल्तनत काल में डाक व्यवस्था का विस्तृत विवरण हमें इब्न बतूता के यात्रा वृत्तांत द्वारा प्राप्त होता है। क्या था उस समय में? डाक व्यवस्था। ये इब्न बतूता इब्न बतूता ना मोरक्को से बहुत बचपन में ही निकल गया था और वो पैदल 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 बहुत वर्षों के बाद भारत पहुंचा। भारत में ये आया तो इसको कुरान वगैरह का इब्न बतूता को बहुत अच्छा ज्ञान था, क्योंकि उसके पिता इब्न बतूता के पिता थे काजी, तो उन, उसने कुरान इसको सिखा रखा था। फिर मोहम्मद बिन तुगलक से मिला, मोहम्मद बिन तुगलक बहुत विद्वान था, फिर इसने इसको सुनाया, ठीक है, तो वो प्रसन्न हुआ, उसको अपने राज्य में रख लिया, इसको दिल्ली का काजी भी बना दिया गया, यानी कि जज, ठीक है। और एक बार ना इब्न बतूता ने न्याय दिया किसी को, तो वो चीज़ क्या है कि मोहम्मद बिन तुगलक भी एक बार न्याय दिया था, सेम ही था, रिपीट था हुआ, और इसने उस इसने ना कुछ और फैसला सुना दिया, ठीक है। तो इस बात पे मोहम्मद बिन तुगलक जो है गुस्सा हो गया और इसको उल्टा सीधा सुनाया। फिर ये यहाँ से परेशान हो गया, फिर ये चीनी गया, चीन गया, और चीन जाने के लिए इसके पास तो पैसा नहीं था, तो इसने रिक्वेस्ट किया था मोहम्मद बिन तुगलक को कि उसको चीन जाना है, तो इसलिए सहायता किया गया था मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा। फिर उसको चीन में मन नहीं लगा तो वो वापस आया भारत, भारत में भी अच्छा नहीं लगा तो वापस चला गया मोरक्को, और मोरक्को गया, लेकिन उसका <laughs> मोरक्को में भी दिल नहीं लगा और पता नहीं क्या हुआ, फिर उनका डेथ हो गया। चलिए तो आगे देखते हैं। इब्न बतूता का यात्रा वृत्तांत द्वारा प्राप्त होता है डाक व्यवस्था। नेक्स्ट, दिल्ली के सुल्तानों में मोहम्मद बिन तुगलक प्रथम सुल्तान था। क्या है? मोहम्मद बिन दिल्ली के सुल्तानों में मोहम्मद बिन तुगलक प्रथम सुल्तान था जो हिंदुओं के त्योहारों मुख्यतः होली में भाग लेता था। ये पहला ऐसा सुल्तान था जो होली वगैरह भी मनाता था। उसने गैर तुर्कों और भारतीय मुसलमानों को भी सरकारी पदों पर नियुक्त किया। देखिए, ये गैर भारतीय हो या मुसल नन मुसलमान हो, भारतीय मुसलमान हो, सबको इसने, ठीक है, सरकारी पदों पर नियुक्त किया, जिसके कारण बर्नी ने उसकी कटु आलोचना की और ऐसे व्यक्तियों को छिछोरा, माली, जुहा, नाई, रसोईया आदि कहा। बीस मार्च बीस मार्च तेरह सौ इक्यावन को मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु हो गई। उसके निधन पर बदायूं ने लिखा है, सुल्तान को उसकी प्रजा से और प्रजा को अपने सुल्तान से मुक्ति मिल गई। बदायूनी ने क्या लिखा है कि सुल्तान को उसकी प्रजा से और प्रजा को अपने सुल्तान से मुक्ति मिल गई, क्योंकि जो ये फैसला लेता था ना, ये बहुत उल्टा पड़ता था, ठीक है।
फिरोज शाह तुगलक ने सामान्य लोगों की भलाई के लिए कुछ उपकार के कार्य किए। नियुक्ति के लिए एक दफ्तर, रोजगार दफ्तर, मोहम्मद बिन तुगलक ने रोजगार दफ्तर भी, सॉरी अब यहाँ से ना मोहम्मद बिन तुगलक का ख़त्म हो गया, फिरोज शाह तुगलक जिसको हम लोग एफएसटी के नाम से जानते हैं। ये भलाई, इनका फैसला बहुत बहुत अच्छा था, ठीक है। ये लोगों के लिए बहुत अच्छा अच्छा काम किए हैं, जैसे फसल वगैरह का देखे हैं, पेड़ पौधा देखें, इरिगेशन सिस्टम को बढ़ाए हैं। वैसे तो हम लोग अभी पढ़ते हैं, देखते हैं। फिरोज शाह तुगलक के सामान्य लोगों की भलाई के लिए कुछ उपकार के कार्य किए हैं। नियुक्ति के लिए एक दफ्तर यानी रोजगार दफ्तर, सबसे पहले नियुक्ति के लिए रोजगार दफ्तर इसी ने खुलवाया था। तथा प्रत्येक मनुष्य के गुण एवं योग्यता की पूरी जांच, गुण एवं योग्यता की पूरी जांच पड़ताल के बाद यथासंभव अधिक से अधिक लोगों को नियुक्ति देकर उसने बेकारी यानी बेरोजगारी की समस्या को हल करने का प्रयास किया। सही बात है, आपके पास जो टैलेंट है आप उसका यूज करके उस उस एरिया में बहुत प्रॉफिट कर सकते हैं, है ना। जैसे मछली है वो तो पानी में ही तैर सकता है, ठीक है, वो पेड़ पे नहीं चढ़ेगा ना। तो इसीलिए जिसका टैलेंट जो है वो देख करके अगर नौकरी मिले तो बहुत अच्छा होगा, हमारा देश बहुत प्रगति करेगा। चलिए, फिरोज शाह तुगलक संतों एवं धार्मिक व्यक्तियों को जागीर एवं संपत्ति दान करता था। अलाउद्दीन खिलजी सबसे छीन लेता था और इसने क्या किया, दान दान देना स्टार्ट किया। उसने एक विभाग दीवाने खैरात, अब खैरात स्थापित किया जो गरीब मुसलमानों, अनाथ स्त्रियों एवं विधवाओं को आर्थिक सहायता देता था और निर्धन मुसलमान लड़कियों के विवाह की व्यवस्था करता था। राज्य के खर्च पर हज की व्यवस्था, हज की व्यवस्था करने वाला पहला भारतीय शासक फिरोज शाह तुगलक है। उसने दारुल सफ़ा नामक एक खैराती अस्पताल की स्थापना की। दारुल सफ़ा क्या है, खैराती अस्पताल की स्थापना की थी और उसमें कुशल हकीम रखे। फिरोज शाह तुगलक को दासों का बहुत शौक था, इसको दासों का बहुत शौक था। उसके दासों की संख्या संभवतः एक लाख अस्सी हजार तक पहुंच गई थी। उनकी देखभाल के लिए एक पृथक विभाग दीवाने बंदगान का गठन किया गया। सल्तनत काल में सर्व सर्वप्रथम फिरोज शाह तुगलक ने ही लोक निर्माण विभाग की स्थापना की थी। कहा जाता है कि फिरोज ने 300 नवीन नगरों का निर्माण कराया। उसके द्वारा बसाए नगरों में फतेहाबाद, हिसार, फिरोजपुर, जौनपुर, फिरोजाबाद आदि प्रमुख थे। फरिश्ता के अनुसार फिरोज ने 40 मस्जिद, 30 विद्यालय, 20 महल, 100 सरायें, दो चालीस मस्जिद, 30 विद्यालय, 20 महल, 100 सरायें, 200 नगर, 100 अस्पताल, 5 मकबरे, 100 सार्वजनिक स्नानगृह, 10 स्तंभ और 150 पुलों का निर्माण करवाया। अपने बंगाल अभियान के दौरान उसने अपने बंगाल अभियान के दौरान उसने इकदला का नया नाम आज़ादपुर तथा पंडुआ का नया नाम फिरोजाबाद रखा। इकदला का नाम क्या रख दिया इसने, आज़ादपुर।
उसने राज्य का मुख्य वास्तुकार यानी उसके राज्य का मुख्य वास्तुकार यानी आर्किटेक्ट मलिक गाजी सहना था। प्रत्येक भवन की योजना को उसके व्यय अनुमान के साथ दीवाने विजारत के सम्मुख रखा जाता था, तभी उस पर धन स्वीकार किया जा सकता था। फिरोज तुगलक का शासनकाल भारत में नहरों के सबसे बड़े जाल का फिरोज सबसे बड़ा नहरों का, अभी भी जो नहर है वो उसका देन ही है, सबसे बड़ा नहरों का जाल निर्माण करने के कारण प्रसिद्ध रहा। सिंचाई की सुविधा के लिए उसने पाँच बड़ी नहरों का निर्माण करवाया था। पाँच बड़ा नहर बनवाया था इसने ताकि आसानी से सिंचाई हो पाए। प्रथम नहर था 150 मील लंबी थी जो यमुना नदी का पानी हिसार तक ले जाती थी। दूसरी छियानवे मील लंबी थी जो सतलज से घग्गर नदी तक जाती थी। तीसरी सिरमौर की पहाड़िया से निकलकर हांसी तक जाती थी। चौथी घग्गर नदी से फिरोजाबाद तक जाती थी। पांचवी थी यमुना नदी से फिरोजाबाद तक जाती थी। फिरोज तुगलक ने सिंचाई और यात्रियों की सुविधा के लिए लगभग 150 कुएँ भी खुदवाए। फरिश्ता के अनुसार फिरोज ने सिंचाई की सुविधा के लिए विभिन्न स्थानों पर 50 बांधों और 30 झीलों अथवा जल को संग्रह करने के लिए तालाबों का निर्माण करवाया। बताइए, बाँध बंधवाया, झील बनाया, कुआँ। फिरोज तुगलक उलेमा वर्ग की स्वीकृति के पश्चात हक ए सर्व नामक सिंचाई कर लगाने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान बना। जब सिंचाई का बना रहा है तो लेगा ही ना टैक्स। उन किसानों को जो सिंचाई के लिए शाही नहरों का पानी प्रयोग में लाते थे, अपनी पैदावार का एक बटा दस भाग अतिरिक्त कर के रूप में देना पड़ता था। फिरोज तुगलक द्वारा ब्राह्मणों पर भी जजिया लगाया गया। जजिया एक होता है टैक्स, नॉन रिलीजियस टैक्स। उल्लेखनीय है कि उस समय तब ब्राह्मण इस कर से मुक्त रखे गए थे। फिरोज शाह तुगलक ने बागवानी में भी, देखो बागवानी में भी अपनी अभिरुचि के कारण दिल्ली के निकट 1200 नए फलों के बाग लगाए। उसने अपने बागों में फलों की गुणवत्ता सुधार के लिए भी उपाय किए थे। फिरोज शाह तुगलक द्वारा अशोक के दो स्तंभों को मेरठ एवं टोपरा, अब हरियाणा के यमुनानगर जिले में से दिल्ली लाया गया। दिल्ली में जो अभी कुतुब मीनार के पास आपको मिलेगा ना, वो वही है अशोक का स्तंभ। टोपरा वाले स्तंभ को महल तथा फिरोजाबाद की मस्जिद के निकट पुनः स्थापित कराया गया। मेरठ वाले स्तंभ को दिल्ली के वर्तमान बारह हिंदू राव अस्पताल के निकट एक टीले के कस्बे शिकार या आखेट स्थान के पास पुनः स्थापित कराया गया। दिल्ली के सुल्तान फिरोज शाह तुगलक ने इस उद्देश्य से एक अनुवाद विभाग की स्थापना की थी कि उससे हिंदू एवं मुसलमान दोनों संप्रदायों दोनों संप्रदायों के लोगों में एक दूसरे के विचारों की समझ बेहतर हो सके। उसने कुछ संस्कृत ग्रंथों का फारसी में अनुवाद भी कराया था। नासिरुद्दीन महमूद शाह, अब एफ़ का खत्म हो गया कहानी। अब नासिरुद्दीन महमूद शाह, ये जो है तुगलक वंश के अंतिम शासक थे। इसके शासनकाल में ख्वाजा ख्वाजा जहाँ ने जौनपुर के स्वतंत्र राज्य की स्थापना की। पंजाब का सूबेदार खिज्र खां स्वतंत्र होकर दिल्ली को प्राप्त करने के लिए प्रयत्न करने लगा। फिरोज के एक अन्य पुत्र नुसरत शाह ने नासिरुद्दीन को चुनौती दी थी। फलस्वरूप तुगलक वंश दो भागों में विभाजित हो गया और दोनों शासकों ने एक ही साथ दिल्ली के छोटे से राज्यों पर शासन किया। नासिरुद्दीन दिल्ली में रहा और नुसरत शाह फिरोजाबाद में। नासिरुद्दीन महमूद शाह के शासनकाल में मध्य एशिया के महान मंगोल सेना नायक तैमूर ने भारत पर आक्रमण किया। एक बार अभी क्वेश्चन पूछा गया था तैमूर के बारे में, तो तैमूर ने किसके समय में? नसीरुद्दीन महमूद शाह के शासनकाल में तैमूर ने भारत पर आक्रमण किया था। यह कथन इसी शासक के लिए प्रचलित था। शाहजहां की सल्तनत दिल्ली से पालम तक फैली हुई है। शाहजहां की सल्तनत दिल्ली से पालम तक फैली हुई है। ये किसके लिए है? नासिरुद्दीन शाह के लिए। तैमूर के आक्रमण तेरह सौ अंठानवे ने दिल्ली सल्तनत एवं तुगलक वंश दोनों को ही नष्ट कर दिया। दिल्ली सल्तनत भी खत्म, तुगलक वंश भी खत्म। 1412 ईस्वी में नासिरुद्दीन महमूद शाह के मृत्यु के साथ ही मुगल तुगलक वंश का अंत हो गया। 1413 ईस्वी में सरदारों ने दौलत खां को दिल्ली का सुल्तान चुना, परंतु उसे खिज्र खां ने पराजित कर दिया। वह तैमूर द्वारा नियुक्त लाहौर का सूबेदार था। तैमूर के आक्रमण के बाद 1414 ईस्वी में उसने दिल्ली पर अधिकार कर एक नए वंश यानी कि सैयद वंश का नींव डाला। अब नेक्स्ट में हम लोग पढ़ेंगे सैयद वंश के बारे में। इस वीडियो में हम लोग सैयद वंश के बारे में देखेंगे, ठीक है। तुगलक के बाद क्या हुआ था, तैमूर ने आक्रमण किया था और तैमूर आ, क्या हुआ कि तुगलक वंश को इसने समाप्त कर दिया। तो नया अब वंश जो आएगा वो सैयद वंश आएगा। सैयद वंश में सैयद वंश का स्थापना कब हुआ था? चौदह सौ चौदह ईस्वी में। सैयद वंश का स्थापना चौदह सौ चौदह ईस्वी में। इसके संस्थापक खिज्र खां को माना जाता है। सैयद वंश का अंत हुआ था, ये देखिए टाइम पीरियड चौदह सौ चौदह से चौदह सौ इक्यावन है, तो चौदह सौ इक्यावन में सैयद वंश का भी अंत हो जाता है। अंत का कारण क्या माना जाता है ना कि सैयद वंश के आखिरी शासक अलाउद्दीन आलम ने 19 अप्रैल चौदह सौ इक्यावन ईस्वी को स्वेच्छा से अपने सेनापति बहलोल खान को दिल्ली सल्तनत की कमान सौंप दी। इसमें कोई हार जीत नहीं है, इसने डायरेक्ट अपना बहलोल लोदी को दे दिया था और वो बहलोल वो लोदी वंश का क्या करेगा, स्थापना करेगा।
तैमूर के तैमूर के आक्रमण ने तैमूर के आक्रमण ने सल्तनत की शक्ति को कम कर दिया और खिज्र खान ने सैयद वंश की नींव रखी। यह परिवार सैयद अथवा महमूद के वंशज माने जाते हैं। तैमूर के लगातार आक्रमण के कारण दिल्ली सल्तनत का केंद्रीय केंद्रीय नेतृत्व पूरी तरह से हताहत हो चुका था और उसे तेरह सौ अंठानवे तक लूट लिया गया था। इसके बाद उथल पुथल भरे समय में जब केंद्र, कोई केंद्रीय सत्ता नहीं थी, सैयदों ने दिल्ली में अपनी शक्ति का विस्तार किया। इस वंश के विभिन्न चार शासकों ने सैंतीस वर्ष तक दिल्ली सल्तनत का नेतृत्व किया। इस वंश की स्थापना के बारे में आपको पता है, खिज्र खान ने किया था। खिज्र खान ने की, जिन्हें तैमूर ने मुल्तान यानी पंजाब क्षेत्र का राज्यपाल नियुक्त किया था। खिज्र खान ने 28 मई 1414 को दिल्ली की सत्ता दौलत खान लोदी से छीनकर सैयद वंश की स्थापना की। किसने किया है? खिज्र खान ने छीन करके लोदी वंश की स्थापना की। अब देखिए, अब वहाँ कुछ और लिखा था, यहाँ कुछ और है। लेकिन वो सुल्तान की पदवी प्राप्त करने में समक्ष नहीं हो पाया और पहले तैमूर के तथा उनकी मृत्यु के पश्चात उनके उत्तराधिकारी शाहरुख मिर्जा तैमूर के नाती के अधीन तैमूर राजवंश के रैयत ई आला ही रहे। खिज्र खान की मृत्यु के बाद 20 मई 1421 को उनके पुत्र मुबारक खान ने सत्ता अपने हाथ में ली और अपने आप को अपने सिक्कों में मुइजुद्दीन मुबारक शाह के रूप में लिखवाया। क्या लिखवाया था इसने? मुइजुद्दीन मुबारक शाह। मुइजुद्दीन मुबारक शाह के रूप में लिखवाया। उनके क्षेत्र का अधिक विवरण याहिया बिन अहमद सरहिंदी द्वारा रचित तारीख़ मुबारक शाही में मिलती है। मुबारक खान के मृत्यु के बाद उनका दत्तक पुत्र, मुबारक खान के मृत्यु के बाद क्या है, उनका दत्तक पुत्र मोहम्मद खान सत्तारूढ़ हुआ और अपने आप को सुल्तान मोहम्मद शाह के रूप में रखा। अपनी मृत्यु से पूर्व ही उन्होंने बदायूं से अपने पुत्र अलाउद्दीन शाह को अपना उत्तराधिकारी घोषित किया। इस वंश के अंतिम शासक अलाउद्दीन आलम शाह ने स्वेच्छा से दिल्ली सल्तनत को 19 अप्रैल चौदह सौ इक्यावन को बहलोल खान लोदी के लिए छोड़ दिया और बदायूं चले गए। चौदह सौ अंठानवे में अपनी मृत्यु के समय तक वहाँ ही रहे। चलिए, इस वंश में कौन कौन है शासक? सबसे पहले खिज्र खां, खिज्र खां जो इस्टेब्लिश किए हैं, मुबारक शाह, महमूद शाह, आलम शाह शाह। खिज्र खां के बारे में कुछ देख लेते हैं। खिज्र खां कब से कब तक थे? चौदह सौ चौदह से चौदह सौ इक्कीस तक। सैयद वंश की स्थापना खिज्र खां ने की। सैयद वंश स्वयं को पैगंबर मोहम्मद का वंशज मानते थे। ये जो सैयद वंश वाले हैं, सैयद वंश वाले खुद को पैगंबर मोहम्मद का वंशज मानते हैं। खिज्र खां ने कभी भी सुल्तान की उपाधि धारण नहीं की। उसने रैयत आला की उपाधि, खिज्र खां खुद को रैयत आला का उपाधि से संबोधित करता था। तैमूर लंग का सेनापति खिज्र खां था। खिज्र खां कौन था? तैमूर लंग का सेनापति था ये। और तैमूर जब आक्रमण किया था तुगलक के समय में, है ना, वह नियति के रूप से तैमूर के बेटे शाहरुख को कर भेजा करता था। ये जो खिज्र खां ने बसाया है ना सैयद वंश, तो ये एक अमाउंट भेजता था तैमूर के बेटे शाहरुख को। चलिए नेक्स्ट है मुबारक शाह। मुबारक शाह खिज्र खां के बाद गद्दी पर उसका पुत्र मुबारक शाह बैठा। मुबारक शाह ने विख्यात इतिहासकार वाहिया बिन अहमद सरहिंदी को आश्रय दिया। सरहिंदी ने तारीख़ मुबारक शाही, सरहिंदी को इसने दिया था और सरहिंदी ने एक तारीख़ मोहम्मद मुबारक शाही पुस्तक की रचना की। यह सैयद काल में लिखी एकमात्र पुस्तक थी जो सैयद वंश के विषय में जानकारी देती देती है। मुबारक शाह ने शाह की उपाधि धारण की थी। इसने किसकी उपाधि धारण की थी? शाह की उपाधि धारण की थी। अपने नाम का खुतबा भी पढ़वाया था। इसने अपने नाम का खुतबा भी पढ़वाया था और अपने नाम के सिक्के भी निकाले थे। मुबारक शाह ने तैमूर के पुत्र व ईरान के शाहरुख को कर देना बंद कर दिया। मुबारक शाह जो है ना, इसने कर देना बंद कर दिया। चलिए अब नेक्स्ट कौन है? मोहम्मद शाह। मुबारक शाह के बाद गद्दी पर उसका दत्तक पुत्र मोहम्मद शाह बैठा। मोहम्मद शाह की मृत्यु के बाद उसका पुत्र अलाउद्दीन आलम शाह सुल्तान बना। और ये जो है ये लास्ट के हैं। चलिए देखते हैं। अलाउद्दीन आलम शाह का 1445 से चौदह सौ इक्यावन तक का है। अलाउद्दीन आलम शाह मोहम्मद शाह का पुत्र था। यह सैयद वंश का आखिरी शासक था। इसके समय दिल्ली सल्तनत के शासन की बागडोर सैयदों से निकलकर लोधियों के हाथ चली गई। चलिए यहीं तक है अभी। इस वीडियो में हम लोग लोधी वंश को देखेंगे। चलिए तो देखते हैं, लोधी वंश की स्थापना बहलोल लोधी ने की थी। बहलोल लोधी चौदह सौ इक्यावन ईस्वी में की थी। वह बहलोल शाह गाजी, बहलोल शाह जादी गाजी के नाम से दिल्ली के सिंहासन पर बैठा तथा अपने नाम का खुतबा पढ़वाया। बहलोल लोधी ने अपने नाम का क्या करवाया था? खुतबा पढ़वाया था। इसकी सबसे महत्वपूर्ण विजय जौनपुर की थी। सबसे महत्वपूर्ण जो विजय था यह जौनपुर का। जौनपुर किस सीरियल में बहुत फेमस है। बहलोल लोधी ने हिंदुओं के प्रति धार्मिक कट्टरता का व्यवहार नहीं किया। ये जो है हिंदुओं के लिए कट्टरता का कोई व्यवहार नहीं रखा था। उसके दरबार में कई प्रतिष्ठित हिंदू सरदार सरदार थे। राय करण सिंह, राय प्रताप सिंह, राय नरसिंह, राय त्रिलोक चंद्र और राय दादू। उसने बहलोल बहलोली नामक चांदी का सिक्का चलाया था। किस नामक से चलाया था? बहलोली नामक चांदी का सिक्का चलाया था, जो उत्तर भारत में अकबर से पूर्व विनिमय का मुख्य साधन था। बहलोल लोधी ने अपने मृत्यु के पहले ही अपने तीसरे पुत्र निजाम खान को अपना उत्तराधिकारी नियुक्त कर दिया था, किंतु कुछ सरदारों ने इसका विरोध किया, जिसका मुख्य कारण यह था कि निजाम खां की माँ जयवंद, निजाम खान की माँ जो है जयवंद एक सुनार की पुत्री थी। कुछ शक्तिशाली सरदारों ने निजाम खां का साथ दिया और 17 जुलाई चौदह सौ नवासी को निजाम खान सुल्तान सिकंदर शाह लोदी के नाम से सिंहासन पर बैठा। कौन बैठ गया? निजाम खां। वह लोदी वंश का महानतम शासक था। सिकंदर शाह लोदी जो है ये बैठ गए और ये क्या है कि बहुत महानतम शासक थे। 1504 ईस्वी में सिकंदर लोदी ने राजस्थान के शासकों पर नियंत्रण के ध्येय से यमुना नदी के किनारे आगरा नामक, देख लीजिए, आगरा नामक जो नवीन नगर बसाया था। किसने बसाया है? जल्दी बताइए, आप लोग कमेंट कीजिए। अभी हमने देखा था सिकंदर शाह ने जो जीता वही सिकंदर, यानी आगरा नामक जगह का नगर बसाया था और इसे अपनी राजधानी बनाया। सिकंदर शाह अत्यधिक सिकंदर शाह अधिक अत्यधिक परिश्रमी, उदार एवं न्यायप्रिय शासक न्यायप्रिय शासक था। उसने कृषि और व्यापार की उन्नति के लिए प्रयत्न किया। नाप का पैमाना गजे सिकंदरी, सिकंदर नाम है गजे सिकंदरी, उसी के समय में आरंभ किया गया। उसने निर्धनों के लिए, देखिए निर्धन लोग यानी गरीब और निर्धन लोग जो इनके लिए मुफ्त का भोजन का व्यवस्था किया, तभी तो ये सिकंदर हैं।
उसने मुहर्रम में ताजिए निकालना बंद करवा दिया। ताजिए तो अभी भी निकलता है, लेकिन उस समय में बंद करवा दिया गया था तथा पीरों और संतों की मज़ारों पर मुस्लिम स्त्रियों के जाने पर रोक लगा दिया। जो पीर और संतों का मज़ारे होते हैं, उस पर स्त्रियों का जाने पर रोक लगा दिया। उसके समय में योग्य व्यक्तियों की एक सूची बनाकर बताइए, सिकंदर शाह के समय में जो योग्य व्यक्ति थे उनके लिए एक सूची बनाकर प्रत्येक छह माह पश्चात उसके सामने प्रस्तुत की जाती थी। वह शिक्षित और विद्वान था। उसके स्वयं के आदेश से एक आयुर्वेदिक ग्रंथ का फारसी में अनुवाद किया गया, जिसका नाम है फरहंगे सिकंदरी। हरहंग फरहंगे सिकंदरी रखा गया। उसके समय में गायन विद्या के एक श्रेष्ठ ग्रंथ लज्जत सिकंदर शाही की रचना हुई। सिकंदर लोदी शहनाई सुनने का बहुत शौकीन था। ये क्या शौकीन थे? तो शहनाई सुनने के बहुत शौकीन थे। सिकंदर ने अनाज से जकात यानी संपत्ति कर समाप्त कर दिया। अनाज से इसने संपत्ति कर क्या किया? समाप्त कर दिया। 1518 ईस्वी में महाराणा सांगा और इब्राहिम लोदी के मध्य खतौली का युद्ध हुआ। इस युद्ध में इब्राहिम लोदी पराजित हो गए। इब्राहिम लोदी इब्राहिम लोदी पराजित हुआ था। पानीपत का प्रथम युद्ध 21 अप्रैल 1526 को बाबर और इब्राहिम लोदी, बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य हुआ। बाबर के योग्य सेनापतित्व, श्रेष्ठ युद्ध नीति और तोपखाने के कारण इब्राहिम की पराजय हुई और युद्ध स्थल में मारा गया। फरिश्ता के अनुसार वह मृत्यु पर्यंत लड़ा और एक सैनिक और एक सैनिक की भांति मारा गया। नआमतल उल्ला यानी नियामत उल्ला के अनुसार सुल्तान इब्राहिम के अतिरिक्त भारत का अन्य कोई सुल्तान युद्ध स्थल में नहीं मारा गया। ये पहले हैं जो आ, क्या हुआ ना बैटल ग्राउंड में ही इनको प्रगत इनको क्या बोलते हैं उसको वीरता प्राप्त हो गया वीर गति को प्राप्त हो गया ये। चलिए तो लोधी वंश यहीं समाप्त होता है और दिल्ली सल्तनत का ये वाला टॉपिक भी यहीं समाप्त होता है।